जो तेरे दिल में थी… क्या बात है? अवाल साहब? थोड़ा सा… घुजू की है? पढ़ा गया आई है, कवाल साहब थोड़ा साहब? हाँ, वेडा बना के आई है खाले छेट, खाले वह, थोड़ा सा लाउट है जो तेरे दिल में थी वो बात समझ ली मैंने होके बरबाद तेरी जात समझ ली मैंने होके बरबाद तेरी जात समझ ली मैंने पलट तुमने दिल तोड़ दिया तुमने दिल तोड़ दिया खैर कोई बात नहीं आपकत मजली मैने एक शेर सुनिये गाजराद, सभी लोगों से तगजी चाहती हूँ, कहना है क्या? सिर्फ इनसानों से सिर्फ सिर्फ इनसानों से फड़ा, सुकून मनाईए सिर्फ इनसानों से जजबात नहीं वाबस्ता अहा सिर्फ इनसानों से जजबात नहीं वाबस्ता प्यार की रुत में परिंदे भी घजल गाते हैं और पहले सुनते थे पहले, पचास साल पहले पहले सुनते थे गाती थी घजल कोयल भी अब तो हद हो गई कवे भी घजल गाते हैं कवे भी घजल गाते हैं अपने होठों की एक हसी रख दो अपने होठों की अपने होठों की एक हसी रख दो मेरे कमरी में रोशनी रख दो अपने होठों की एक हसी रख दो मेरे कमरे में रोशनी रख दो तुमको मजबूरियों ने घेरा है जाओ, तुम मेरा नाम मतलबी रख दो तुम मेरा नाम मतलबी रख दो मतलबी रख दो वावाव, शुक्रिया लेकिन कहना है, खवाल साहब दर्दे कम हो जाएगा दर्द कम हो जाएगा, इजहार कम हो जाएगा दर्द कम हो जाएगा इजहार कम हो जाएगा कवाल साहब रोज हम मिलते रहे तो प्यार कम हो जाएगा रोज हम मिलते रहे महिने महिने ठीके रोज नहीं रोज हम मिलते रहे तो प्यार कम हो जाएगा अजीस जमाने के मसीहा पर भरोसा मत करो हम दवा देंगे तो एक बीमार कम हो जाएगा उन्होंने कहा भुला दिया अच्छा नहीं किया देखिए खजल के जवाब में मुकाबला किसे कहते है ये नहीं कि उनकी माँ उनकी बहन उनकी वो इसे मुकाबला नहीं कहते है रदीफ काफिया के साथ इन्होंने कहा अच्छा नहीं किया भुरा नहीं किया यह नहीं किया वो नहीं किया तो मेरा क्या कहना है हमने तुम्हारे प्यारी को और कीगा